कुछ माह पहले नैनिताल के मली ताल क्षेत्र में नैनिताल क्लब के समीट एक कार ने आठ लोगों को टककर मार कर बुरी तरह जक्मी कर दिया था जिसके बाद प्रशासन और ट्राफिक विवस्था को लेकर लोगों में खासा रोश व्याप्त हो गया था लोगों ने बीडी पांडे अस्पताल से लेकर चीना बाबा मंदिर तक वन वे करने और दो पहिया वहनों की आवाजाही पर रोक लगाने की मांग की थी जिसके बाद प्रशासन द्वारा बीडी पांडे अस्पताल से लेकर उपर चीना बाबा मंदिर तक दो पहिया वहनों की आवाजाही पर पूर्णतर रोक लगा दी थी बीडी पांडे अस्पताल के सामने गोल घर चौराहे पर ट्राफिक पुलिस को बैरियर के साथ लगाया गया लेकिन ट्राफिक पुलिस द्वारा अपने जान पहचान वालों को प्रतिबंधित रास्ते से आने जाने दिया जा रहा है जिसकी विडियो भी सोशल मीडिया में वाइरल हो रही है ये देखकर लोगों में ट्राफिक पुलिस के लिए नाराजगी पैदा हो गई है लोगों का कहना है कि नियम सभी के लिए बराबर है अगर कोई व्यक्ति जो चौरा है के आसपास रहता है और वो ट्राफिक पुलिस की पहचान का है तो उसे दिन में कितनी बार भी आने जाने दे रहे है जबकि बाकी लोगों को आने जाने में रोक रहे है लोगों का कहना है ट्राफिक पुलिस सौतेला विवहार कर रही है अपने खास लोगों को बे रोक टोक आने जाने देती है और बिना पहचान वालों के साथ बदसलूकी से पेश आती है